जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आइए आज हम आपको एक ऐसा छोटा सा मंत्र कुबेर जी का बता रहे हैं। ये आपके मंत्र गागर में सागर वाली स्थिति को बनाएगा। जिन लोगों के पास धन ना आता हो, धन संचय ना होता हो, बहुत ही अच्छा ये मंत्र है। श्रावण का महीना भी चल रहा है और ये मंत्र किसी भी शिव मंदिर में जाकर के सायकाल जपने से आपको इसके अनेकों लाभ प्राप्त होंगे। छोटा सा अंक है, ध्यान से सुनिएगा। आइए पहले आज का हम पंचांग देखें। 8 अगस्त सन 2024, दिन बृहस्पतिवार, संवत 2081, श्रावण मास, शुक्ल पक्ष, तिथि चतुर्थी, नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी, राहु काल 1:30 से 3, दिशा शूल दक्षिण दिशा। कल नागपंचमी है और हमने नागपंचमी विशेषांक भी बना दिया है। जिन दर्शकों ने, साधकों ने हमारा नागपंचमी विशेषांक ना देखा हो तो वो भी ज़रूर देखें। अब देखो, कई बार आप बहुत मेहनत करते हैं, उसके बाद भी आपके पास धन नहीं आता। कई बार धन आता है लेकिन धन जुड़ नहीं पाता, संचय नहीं हो पाता। ऐसी स्थिति में एक छोटा सा मंत्र भगवान कुबेर का आपके बहुत काम आएगा। इसी के साथ साथ एक बात और बताएं, जन्म पत्रिका के द्वितीय भाव में यदि स्थिति बहुत कमज़ोर हो, नवम भाव में, भाग्य भाव में स्थिति बहुत कमज़ोर हो, दशम भाव की स्थिति बहुत कमज़ोर हो, तो भी आपके पास धन नहीं आएगा। ऐसे ही आपके हाथ की रेखाओं में धन वाली स्थिति ना बनी हो, धन के योग ना बने हो, धन की कोठरियाँ ना बनी हो और एक फेट लाइन आपकी हथेली से बिल्कुल गायब हो, ऊपर से धन की सेल, धन की कोठरियाँ ना हो, तो भी आपके पास धन नहीं आएगा। तब आप जानिए कि उस कौन से दिव्य मंत्र को पढ़ करके आप अपने धन को संचय कर सकते हैं, या भाग्य में कुछ ऐसी कृपा कुबेर भगवान की हो सकती है कि आपकी अच्छी जॉब लग सकती है, अच्छी आपका उद्योग चल सकता है, कहीं ना कहीं आपके ऊपर कृपा बरसेगी, तभी तो धन आएगा। तो आइए उस मंत्र को कैसे पढ़ें, तो सबसे पहले आप लोग मंत्र नोट करें। ओम वै श्रवणाय स्वाहा, बस इतना सा मंत्र है। पुनः लिखें, ओम वै श्रवणाय स्वाहा, ये कुबेर जी का मंत्र है। बस इस मंत्र को कमल गट्टे की माला से, लाल चंदन की माला से या सर्वश्रेष्ठ रुद्राक्ष की माला से 5 माला सायकाल किसी शिव मंदिर में करें, ये इसका नियम है।
बस ये आप ध्यान रखें, क्योंकि कुबेर जो हैं शिव के सखा हैं। तो आप कहीं भी शिव मंदिर में बस शिव पिंडी की तरफ मुख कर लें, ये ना सोचें उत्तर पूरब पश्चिम वाली स्थिति ना सोचें, बस शिव की तरफ आप मुख करके, शिव पिंडी की तरफ मुख करके भगवान शिव का आप धूप दीप दे करके पंचोपचार पूजन करके 40 दिन किसी भी शिव मंदिर में सायकाल या प्रातःकाल, प्रातःकाल भी किया जा सकता है, इस मंत्र की 5 माला जपें। उसके बाद प्रणाम करें सदाशिव शंभू को। भूल चूक के लिए सदाशिव शंभू से, भगवान श्री कुबेर से मन ही मन क्षम, क्षमा याचन करें कि प्रभु इस मंत्र को जपते समय हमसे कोई भूल चूक हो गई हो तो हमें क्षमा करना। 40 दिन करें और प्रारंभ कब से करना है आपको ये, इसे सोमवार से शुरू करके, सावन का सोमवार है आने वाला है, सावन के सोमवार से प्रारंभ करके आप इस मंत्र को 40 दिन करें। हो सकता है ये कार्यक्रम आप हमारे 1 साल बाद, 2 साल बाद, कभी बाद में भी देख रहे हों, तो उस स्थिति में भी भले ही सावन ना हो, लेकिन आप इसे शुक्ल पक्ष के सोमवार से शुरू कर लें। फिर इसको शुक्ल पक्ष के सोमवार से प्रारंभ करके 40 दिन करके और 40वें दिन शिव जी का पंचोपचार पूजन करके दूध दही जो पूरा पंचोपचार पूजन होता है वो अच्छे से करके सफ़ेद रंग का कोई मिष्ठान मंदिर आदि के प्रांगण में जो भी श्रद्धालु जन होते हैं बांट करके अपने घर आ जाएं और फिर इसी मंत्र को प्रतिदिन अपनी पूजा में शामिल कर लें। रोज ना सही तो सोमवार के सोमवार इस मंत्र को पढ़ते रहें। आपको इसकी मंत्र के पढ़ने के साथ साथ आश्चर्यजनक परिणाम मिलेंगे और भगवान कुबेर और शिव की कृपा से आपके घर भी धन धान्य बरसेगा, समृद्धि आपको आने लगेगी। लेकिन इसके साथ साथ मुख्य बात अपने कर्म को करना भी ज़रूरी है, है ना। तो कर्म भी करते रहिए और इधर से ये धार्मिक कर्म भी करते रहिए, तो दोनों बातों से भगवान की कृपा आपको जरूर प्राप्त होगी। आइए भगवान शिव की बात की है, जुड़ते हैं आज की ध्यान साधना में भगवान सदाशिव शंभु से।
ॐ आत्मा त्वं गिरिजामति सहचरा प्राणा शरीरं गृहं पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधिस्थिति संचारा पदयो प्रदक्षिण विधेः श्रोत्राणि सर्वागिरो यद्यात् कर्म करोमि तद्दखिलं शम्भोस्तवाराधनम्। चन्द्रोद्भासितशेखरे स्मर हरे गंगाधरे शंकरे सर्पे भूषितकण्ठकर्णविभा।
नेतृत्ववे स्वानरे दन्ते त्वकृतसुन्दरां वरदरे त्रैलोक्यसारे हरे। मोक्षार्तिं कुरु चित्तवृत्त्यमचलं मन्येस्तु किं कर्म वे। वन्दे देव उमापतिं सुरगुरुं वन्दे जगत्कारणं वन्दे पन्नगभूषणं मृगधरं वन्दे पशूनां पतिं वन्दे सूर्यशशाङ्कवह्निनयनां वन्दे मुकुन्दप्रियं वन्दे भक्तजनश्रयं च वरदां वन्दे शिवं शङ्करम्। ॐ कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। भवं भवानी सहितं नमामि।
कवच बना लें, ध्यान करें, सदाशिव शंभू का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, हमारे दो तीन प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे फेसबुक पेज है, इंस्टाग्राम है, दो इंद्राक्षी धाम और एक हमारे नाम से चैनल है, और साथ ही हमारे व्हाट्सअप चैनल से भी आप ज़रूर जुड़ जाएं। आगामी समय में छोटी छोटी जानकारियाँ आपको व्हाट्सअप चैनल पर भी घर बैठे मिलती रहेंगी। व्हाट्सअप चैनल का लिंक सामने है, अंदर की तरफ भी है, नीचे जाकर के चैनल में व्हाट्सअप चैनल के लिंक से आप लोग जुड़ जाएं। आपको आगामी समय में बहुत उनसे सब चीज़ों से जुड़ने से भी लाभ की प्राप्ति होगी। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
विश्वे देवा।